पूरक पूछ लीजे चाहते हैं मानने मंत्री जी स्वास्ति भी आदे मैंने असपस्ट किया है कि आरक्षन प्रावधानों का अक्षरसा अनुपालन किया गया तो उस आवेदन में इस आरक्षन के अनुसार अहरता के अनुसार जो जो जोग्य विक्ति होंगे उनका चैन हुआ होगा पुरक है मरा पुरक यह है महुद है कि मेरे पास ये पांच लोगों का नाम है पांच कर्मियों का नाम है जिनके बहाली होई थी इस बहाली में 17-18 में जिनके रिष्टेदारों के भी नाम इसमें है अगर आसन आदेश देगा तो मैं नाम पढ़के सुना दूँगा इसमें नाम है पांच लोग का नाम मैंने लाया है जिनकी उसी नियुक्ती में बहाली हुई है और उनके जो रिष्तेदार है जिसका मेरा अरोप है कि रिष्तेदारों के प्रभाव के वज़े से हुआ है उन रिष्तेदारों के भी नाम है तो पांच लोग के नाम मेरे पास है अगर सदन अनुमती देगा तो मैं सब्सक्राइब मानिय सदस उसकी कौपी मानिय मंत्री जी को दे देजएगा उसका उदेखवा लेंगे इसको तो क्या इस पर क्या यह महुद है करॉप्शन का बहुत बड़ा मामला है 2017 में महुद एक सेकेंड आप जो संग्यान में ला रहे हैं मानिय मंत्री जी देखेंगे मानिय मंत्री जी और कब तक जाच करवाएंगे आपके बहुत प्रिये और सुप्शिन तक है महुद ए मानिय सदस जिस संका को व्यक्त किये हैं ऐसा जदी कही हुआ होगा तो दोसी लोगों पर कारवाई होगी और मुख्याले के वरी अधिकारी से मैं उसकी जाच करूँ ठीक लाइफ बिहाल यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें